I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my
Hello भाई, मैं हूं Aasif Subhani और सामने आपके खड़ी है भाई Mahindra वालों की काफ़ी फेमस बिग डैडी यानी बड़ी सी साइज़ की एसयूवी जो आती है Scorpio N के नाम से। यहाँ पर देख लो भाई, Scorpio N मिल जाता है। वेरिएंट ये सारा चीज़ लिखा हुआ आपको इस वाले वेरिएंट में भी नहीं मिलता है। वैसे आप देखो पीछे साइड से भाई, कमेंट करके अभी जस्ट बताओ कि कौन सा वेरिएंट है ये। मतलब पीछे साइड से ना जल्दी पकड़ नहीं पाओगे कि टॉप वेरिएंट है या फिर मतलब बता देते हैं आपको Z6 variant है, क्योंकि बहुत वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट जो आपके सामने खड़ी है Z6 नाम से आती है। डीजल मैनुअल लेने जाते हो तो इसके लिए आपको देने पड़ते हैं उन्नीस लाख बीस हज़ार रुपये ऑन रोड। अब इसी में अगर आप इसके ऊपर वाला वेरिएंट लेते हो तो आपको देने पड़ते हैं बाईस लाख बारह हज़ार रुपये, यानी तीन लाख रुपए का आपको फ़र्क पड़ता है। लेकिन फीचर्स आप देखते हो भाई तो काफ़ी आपके वसूल है। उससे बचाकर आप इस गाड़ी में थोड़े बहुत पैसे डाल देते हो तो भाई वर्थ it deal हो जाएगा आपका यही वाला वेरिएंट। तो चलो पहले पीछे साइड से ही स्टार्ट कर लेते हैं, क्या क्या चीज़ मतलब कमी टाइप का मिल जाता है। जैसे कि देख लो टेल लैंप आपको सेम Top Model वाला मिलता है, लेकिन ये जो है स्वाइप वाला आपको इंडिकेटर नहीं मिलेगा। साथ में इसमें कुछ कुछ काम एक्स्ट्रा हो रखा है, जैसे कि ये सारा चीज़ आप क्रोम कलर देख रहे हो यहाँ पर लगा हुआ, और पीछे साइड में इसमें आपको भाई रियर कैमरा भी नहीं मिलता है। ये चीज़ भी आफ्टर मार्केट कराना पड़ेगा। लेकिन आपको wiper, defogger, high mount stop lamp, spoiler, shark fin antenna, मतलब सारे चीज़ मिल जाते हैं। और टोटल चार पार्किंग सेंसर्स भी मिल जाता है। यहाँ पर ये भी क्रोम लगा ही हुआ है, रिक्वेस्ट सेंसर इसमें नहीं आता है, ऊपर वाले वेरिएंट में जाओगे तब ज़रूर मिल जाएगा। बाकी देख लो सीट वीट का कुछ ऐसा सिस्टम मिलता है, ये तो खैर सेम चीज़ मिल जाता है। अब आ जाओ, असल जो मज़ा आएगा इसे देखकर भाई वो आपको साइड से आने वाला है। देख रहे हो आप, Z6 आप लेते हो तो आपको नॉर्मल स्टील रिम मिलता है, लेकिन ये जो है लगा हुआ है सोलह सत्रह नहीं, प्रॉपर Top Model यानी ऑटोमेटिक वाला 18 इंच का एलॉय व्हील। और साथ में टायर का जो चौड़ाई है ना, ये चीज़ आप यहाँ से देखो, टायर देख रहे हो कितने आपको चौड़े मिल रहे हैं। फॉर्च्यूनर में दो सौ पैंसठ आता है, लेकिन ये जिनकी गाड़ी है ना उन्होंने भाई इसमें लगवा रखा है दो सौ पचासी बाई साठ आर अठारह इंच का। मतलब चौड़ाई जो है ये आपको फॉर्च्यूनर से भी मतलब ज़्यादा चौड़ी है। ऐसे तो इसकी रोड प्रेजेंस मस्त है ही, लेकिन भाई ये टायर चौड़े चौड़े लग जाने की वजह से और रोड प्रेजेंस बढ़ जाती है। और भाई ब्लैक कलर की गाड़ी हो तो दिखने में एक अलग चीज़ हो जाता है। यहाँ पर आपको डोर स्टेप मतलब फुट स्टेप ये सारे चीज़ मिल जाते हैं अंदर साइड इन करने के लिए। रिक्वेस्ट सेंसर आपको यहाँ पर मिल जाएगा, ये सारा क्रोम कलर लगा हुआ है।
ऊपर वाला वेरिएंट लोगे तो यहाँ पर भी क्रोम कलर का पट्टी आता है, लेकिन Z6 में आपको नॉर्मल ये चीज़ मिलता है। अब आ जाओ फ्रंट साइड, बाद में आपको बताएंगे जो कुछ थोड़े बहुत पैसे खर्च करने पड़ेंगे ना इस वाले वेरिएंट में, वो चीज़ डिस्कस करेंगे। नॉर्मल आपको हेलोजन वाला रिफ्लेक्टर हेडलैम्प सेटअप मिलेगा। यहाँ पर D R L V R L नहीं मिलता है। डी आर एल आपका ये आप देख रहे हो ना, ये चीज़ अलग से लगा हुआ है, ऐसे नॉर्मल आपका आता है। बट भाई ने इसमें ऊपर वाला लगवा रखा है Top Model वाला एलईडी फॉग लैंप, डीआरएल। इस जगह आपको इंडिकेटर मिल जा रहा है। ये हो गया अपना नॉर्मल क्या कहें पार्किंग बल्ब। अब ये हेडलैम्प आपको Top Model के मज़े लेने हैं, यानी एलईडी वाले साथ में स्वाइप वाला जो इंडिकेटर है, तो ये आप तीस हज़ार इकतीस हज़ार रुपये दोगे ना भाई, आपके दोनों हेडलाइट बदल जाएंगे। आगे साइड से भी ये कहीं से कटेगी नहीं, मतलब Top Model प्रॉपर फील आपको मिल जाएगा। हेडलाइट बदलवा लो, साथ में नीचे साइड में ये जो है आपका डीआरएल या फिर फॉग लैंप कह ले, वो चीज़ बदलवा लो। बाकी ग्रिल आपको मिल जाता है नॉर्मल सिल्वर कलर का, ऊपर वाले वेरिएंट में आपको पियानो ब्लैक कलर का मिलता है। तो बाहर साइड से मोटा मोटी मान लो ना कि तीस हज़ार रुपये आपको इसके देने पड़ जाएंगे, पंद्रह हज़ार रुपये मान लो फॉग लैंप के, तो तीस दस चालीस पैंतालीस हज़ार रुपये हो गए। और एलॉय व्हील जैसे बदलवाते हो ना आप, तो ये तो खैर बड़ा वाला है, टायर वायर भी इसमें बदली कराना पड़ा है। लेकिन अगर आप नॉर्मल सिर्फ एलॉय व्हील सत्रह इंच का डलवाते हो ओरिजिनल Mahindra वाला, टायर आपका पुराना वाला ही काम आ जाएगा, तो आपको चालीस हज़ार रुपये और एक्स्ट्रा लग जाएंगे। मतलब एक लाख से भी कम के काम में आपका जो है Top Model लगभग गाड़ी बनकर हो जाएगी तैयार। ओ आर वी एम पर भी यहाँ पर इंडिकेटर मिल जाता है। और इंटीरियर आ जाओ, अंधेरा हो रखा है भाई। इंटीरियर में यहाँ पर आपको सारा जो है विंडो से रिलेटेड कंट्रोल मिल जाता है। ओ आर वी एम आपके चाबी से फोल्ड अनफोल्ड नहीं होते हैं, चाबी भी देख लो कुछ ऐसा से मिलेगा। गाड़ी आपको लॉक करना है, गाड़ी आपको अनलॉक करना है, और ये मिल जाता है लाइट वाइट ऑन करना है शायद उससे रिलेटेड, मतलब O R V M fold unfold वाला सिस्टम नहीं मिलता है, ये अपना नॉर्मल मिलता है। साथ में इंजन स्टार्ट स्टॉप वाला भी सिस्टम है, वो चीज़ भी नहीं मिलेगा। तो ओ आर वी एम आप ये चीज़ भी करवा सकते हो बाहर से जाके। बाकी एडजस्ट जो है ये आपका इलेक्ट्रिक हो जाएगा। यहाँ पर टोटल आपको हार्ड प्लास्टिक इस वाले वेरिएंट में मिलेगा, लेदर मतलब जो कलर का कॉम्बिनेशन है ना वो आपको Top Model जैसा ही फील आ जाता है। मतलब कॉफ़ी कलर यहाँ पर दिया गया है, ये चीज़ सिर्फ आपको प्लास्टिक मिलता है। Top Model लोगे तो इतना आपको लेदर वाला चीज़ मिल जाएगा। ये चीज़ भी आपको उसमें पियानो ब्लैक कलर आएगा, इसका भी कवर आता है। मतलब आफ्टर मार्केट जाओ, थोड़ा बहुत पैसे खर्च करो तो Top Model वाला चीज़ हो जाएगा। यहाँ पर आपको स्पीकर मिल गए, यहाँ पर ट्विटर मिल गए। टोटल आपको इस गाड़ी में चारों डोर्स के ऊपर चार स्पीकर और शायद दो ट्विटर आते हैं, एक यहाँ हो गया, दूसरा आपको वहाँ पर, तो छः स्पीकर्स मिलते हैं। लंबार सपोर्ट भी मिल जाएगा और सीट में हाइट एडजस्टमेंट है वो चीज़ भी जाएगा मिल। बाकी अंदर साइड इन करने के लिए आपको यहाँ पर मिल जाता है ग्रैब हैंडल।
देखो यहाँ से आते हो, खासकर जब आप यहाँ पर बैठोगे ना तो टॉप बेस भाई कोई फ़र्क नहीं पता चलता है, सारा चीज़ आपको क्रूज कंट्रोल यहाँ पर मिल जाता है, सेम आपको एम I D मिल जाता है Top Model वाला। इस साइड आपको इस इंफोटेनमेंट सिस्टम का कंट्रोल मिल जाता है, ये चीज़ भी आपको कंपनी वाले लगा के देते हैं। और सबसे बड़ी बात भाई सनरूफ जो है ये भी अपने को इस वाली वेरिएंट में मिल जाएगा। आपको ऐसा नहीं है कि Top Model लेना पड़ेगा, Z6 लो, जिन्हें सनरूफ के मज़े लेने हैं वो भाई सनरूफ के भी मज़े लो। यहाँ पर एक कमी जो रह जाता है वो रह जाता है, इसमें आपको मैनुअल एसी का कंट्रोल मिलता है, ऑटोमेटिक एसी नहीं मिलेगा। इस जगह आपको डीजल है, टू व्हील ड्राइव, तो ड्राइव मोड्स भी मिल जाता है, हिल डिसेंट से related control, traction control, auto engine start stop control, मतलब सारा फीचर्स जो है आपको सेम चीज़ मिल जाएगा Top Model वाला। यहाँ आते हो तो सिक्स स्पीड का manual gear lever, manual hand brake, दो बॉटल होल्डर, आर्मरेस्ट भी मिल जाता है, अंदर साइड में स्टोरेज स्पेस भी जाता है मिल। ये हो गया अपना ग्लो बॉक्स। तो भाई फीचर्स देख करके ना आप मतलब जो है दो ढाई लाख रुपए की जिसकी मैं बात कर रहा हूँ वो भाई आपका बच सकता है। अगर आप एक लाख रुपए लगाओ, डेढ़ लाख रुपए आप खड़े बचा लो। बाकी जो सीट्स है इसमें अपना फैब्रिक वाला आता है, बट सीट कवर लग रखा है, काफ़ी प्रीमियम कंपनी का है, ब्रांड व्रांड का आपको इसमें भाई ने लगवाया, मोटा पैसा यानी भाई खर्चा कर दिया है इसके पीछे भी। ऊपर साइड में जो रूफ रेल्स है ये कंपनी के द्वारा ही आता है, मतलब कंपनी वाले ही लगा के दे देंगे। यहाँ पर भी आपको विंडो का कंट्रोल हो गया, ये चीज़ भी मैट ब्लैक कलर का मिलता है। और हाँ, पीछे साइड वाले पैसेंजर्स के लिए एसी वेंट्स मिल जाता है, फ़ैन का स्पीड कम ज़्यादा करना वो भी मिल जाएगा, और टाइप सी वाला चार्जिंग सॉकेट भी मिल जाता है। बाकी बीच में आर्मरेस्ट मिल जाएगा, ये चीज़ भी मिल जाएगा। दो आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिलेंगे, एक फिक्स्ड वाला मिलता है, एलईडी वाला रीडिंग लैंप यहाँ पर, और फ्रंट वाले पैसेंजर के लिए भी आपको सेम वही चीज़ यानी मिलता है, एलईडी वाला चीज़ ही मिलता है। ये भाई यहाँ से ऑन होगा, मतलब अच्छा खासा ब्राइट। Mahindra वाले अभी के टाइम ना एलईडी लाइट पर काफ़ी फोकस कर रहे हैं, चाहे उनका बाहर साइड का हो या फिर अंदर साइड का, और गाड़ी ऊंची है तो ये भाई रहना ज़रूरी है। वैसे अभी के टाइम तो कुछ दिन पहले एक और नई गाड़ी आ गई है मार्केट में, Z2 नाम से, जिसकी डिलीवरी मिलनी चालू हो गई है। तो भाई वो गाड़ी भी बहुत मस्त है, पंद्रह लाख रुपए में यार वैल्यू फॉर मनी वाला चीज़ है। बाकी देख लो पीछे साइड से गाड़ी वाड़ी आ गई, अब गाड़ी यहाँ से हटाना पड़ेगा। तो चलो यही सारा फीचर्स आपको मिलता है। मिलते हैं भाई आपसे अगली वीडियो में। बाकी कमेंट करके बताओ गाड़ी कैसी लग रही है। अगली वीडियो तक भाई ड्राइव सेफ, बी सेफ।